क्या ये क्रीड एवेंटस बनना चाहता है? बात करते हैं इस इंट्रो के बाद। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Perfume Gyaan में। मेरा नाम है Arpit. आज हम निशानी, ये एक टर्की, जिसको हिंदी में हम तुर्की कहते हैं, उसके इस्तानबुल सिटी से ये कंपनी है और इसके Hacivat परफ्यूम के बारे में हम बात करेंगे। आ, मुझे लगा इसके बारे में रिव्यू बनाना थोड़ा सा सही इसलिए रहेगा क्योंकि अभी इंडिया में ज़्यादा लोगों ने बात नहीं की है और कुछ धारणाएं भी इसके साथ जुड़ी हुई हैं। सबसे कॉमन है कि ये क्रीड एवेंटस की तरह इसकी खुशबू है, तो हर चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। और वैसे पहली बार अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं Perfume Gyaan का, आपको काम काम का लगे तो आप कंसीडर कर सकते हैं सब्सक्राइब करना, लाइक कर देंगे तो यूट्यूब थोड़ा इसको लोगों तक पहुंचाएगा, इस वीडियो को, कम्युनिटी और बड़ी बनेगी। चलिए इसका Presentation देख लीजिए। एक नीश परफ्यूम की तरह ही है, अच्छा सा बॉक्स है, सामने निशानी लिखा है, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट दे परफ्यूम है, मैं इसके बारे में थोड़ी देर में बात करूँगा। साइड में ब्लैंक है, इधर ऊपर Hacivat लिखा है, निशानी नीचे लिखा है। यहाँ पे एक आर्चर है, एक घुड़सवार है, वो तीर मार रहा है। पीछे आप देखें तो थोड़ा इन्फॉर्मेशन है इंग्रेडिएंट और प्रोडक्ट के बारे में। ऊपर ब्लैंक है और नीचे भी ब्लैंक है। इसको आप ऐसे पुश करते हैं तो अंदर से बॉक्स निकलता है और सामने अगेन देखिए ये हॉलो हो जाता है। और निशानी लिखा है यहाँ पे, अगेन एक्सट्रैक्ट दे परफ्यूम है, साइड में कुछ नहीं है। इधर अगेन सेम जो आर्चर वाला लोगो था, ऊपर ब्लैंक है और यहाँ पे एक टैग है जिसको आप खींच सकते हैं, तो खींचेंगे तो इसके अंदर एक डॉक्यूमेंट है ऐसा, वो मैं दिखा देता हूँ आपको। ये जब आप ख़रीदते हैं तो मिलता है। इस पर अगेन निशानी लिखा है और अंदर ये रेस्ट करता है परफ्यूम बहुत अच्छे से। किसी भी एक जैसे क्या कहें नीश परफ्यूम है तो Presentation अच्छी है। देखिए ऑनेस्टली मैं बताऊं, मुझे बॉक्स बहुत ज़्यादा एक्साइट नहीं करता। पैसा ले रहे हैं, मुझे ज़्यादा खुशबू और जूस पे मैं ज़्यादा <laughs> थोड़ा कंसंट्रेट करता हूँ, लेकिन ओवरऑल अच्छा है। आ, इसके अंदर दिखा दूँ मैं आपको, ये जो डॉक्यूमेंट होता है इसके अंदर एक ये ऐसा पोस्ट कार्ड की तरह पैम्पलेट होता है, देखिए आप। आ, इसके नीचे इनके नोट्स लिखे हैं। आ, वैसे आ, मैं बता दूँ कि जो Hacivat है, आ, टर्की में आ, शेडो थिएटर्स होते हैं, पपेट्स जो कठपुतली के, तो उसमें दो कैरेक्टर होते हैं, एक कारागोस होता है और एक Hacivat होता है। तो कारागोस का भी एक परफ्यूम है इनका, वो आगे चल के मैं उसके बारे में रिव्यू करूंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल Hacivat के बारे में बात करते हैं। चलिए जल्दी से Bottle देख लीजिए। देखिए Bottle का स्ट्रक्चर स्क्वायर है, सामने निशानी Hacivat छोटे में लिखा है, यहाँ पे एक्सट्रैक्ट the perfume और इस्तानबुल, साइड में ब्लैंक है, पीछे भी ब्लैंक है, कुछ नहीं है, नीचे ऐसा है। थोड़ा अनयूजुअल ये है कि कंपनी का नाम ये हमेशा बड़ा लिखते हैं और प्रोडक्ट का नाम छोटा है। कैप के ऊपर भी निशानी लिखा है, आ, भारी सी कैप है, लेकिन ये सिर्फ इस पर बैठ जाती है, तो मैं कैप से नहीं कहूँगा, इस पर कोई स्नगल नहीं, कोई क्लिक नहीं है। और अंदर से ऐसी है, भारी है कैप, और नीचे ऐसा एटमाइज़र ऐसे दिखता है। आ, एक चीज़ ये कहना चाहता हूँ कि आ, अगर आप इसके फ्लैश लाइट के थ्रू लाइट पास करेंगे तो आपको लिक्विड दिखता है, लेकिन ऐसे नॉर्मली आपको नहीं दिखेगा अगर आप रूम के अंदर हैं। इवन अगर आप बाहर सनलाइट में देखेंगे तब भी लिक्विड दिख सकता है। तो ओवरऑल Presentation खूबसूरत है। चलिए जल्दी से Concentration के बारे में बात कर लेते हैं। इसके ये एक्सट्रैक्ट दे परफ्यूम है। देखिए कोई भी परफ्यूम जो होता है वो या तो ओ फ्रेश हो, cologne, E D T, E D P, parfum या एक्सट्रैक्ट दे परफ्यूम। देखिए जो सबसे हाई Concentration वाला जो ऑयल वाला होता है वो परफ्यूम होता है, जिसमें पंद्रह से तीस परसेंट के बीच में हो सकता है ऑयल। एक्सट्रैक्ट दे परफ्यूम में एक्सपेक्टेशन है कि उससे ज़्यादा हो। वैसे इसके बॉक्स या Bottle पे कहीं नहीं लिखा था, तो उसके साथ ये भी एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है कि हो सकता है इसकी लॉन्जिविटी और अच्छी हो, थोड़ा ऑयली हो, थोड़ा ज़्यादा मतलब टिके। वैसे आगे चल के मैं इस पर Concentration और टाइप ऑफ परफ्यूम पे एक वीडियो बनाऊंगा। चलिए बात कर लेते हैं खुशबू के बारे में। मैं इस स्क्रीन पे नोट्स डाल दे रहा हूँ, याद क्या रखना है। पाइनएप्पल, सिट्रस है, बर्गमो और ग्रेपफ्रूट का एक कॉम्बिनेशन है, और इसमें जैस्मिन, चमेली का बहुत अच्छा एक ब्लेंड मिलता है, और मिलता है ओक मॉस। ओक मॉस है, थोड़ा वुडी इसमें एक कॉम्बिनेशन है पचूली के साथ। मुझे इसमें एक खटास मिलती है और एक शार्प सिट्रसनेस मिलता है। मतलब वो जैस्मिन का जो चमेली का कॉम्बिनेशन है बर्गमो के साथ, उसके साथ मिल के मुझे वो फ्लोरल सिट्रसनेस मिलती है और खटास मिलती है। मुझे इसका ब्लेंड काफ़ी सोफिस्टिकेटेड, एक जेंटलमैन टाइप ब्लेंड लगता है। देखिए ये वैसे थोड़ा सा ट्रॉपिकल भी है, इसमें जिस तरीके से फ्रूट्स का इस्तेमाल है, लेकिन ज़्यादा ये सिट्रस, फ्लोरल और मॉसी, हल्का सा ओक मॉस का जो इस्तेमाल है उसकी वजह से मॉसी और अर्थी कहूँगा, हल्का सा सौंधापन है, लेकिन मेन ये फ्लोरल सिट्रस वुडी परफ्यूम है। जिस तरीके से इसमें इसमें इस्तेमाल है आपका सीडरवुड और पचूली, और ड्राई डाउन में थोड़ा सा ये हो जाता है, स्मोकी स्मोकीनेस नहीं है इस परफ्यूम में। अब मैं कहूँ कि देखिए फ़र्क क्या है। क्रीड एवेंटस एक फ्रूटी सिट्रस और स्मोकी परफ्यूम है, उसमें जो पाइनएप्पल है, अनानास है, वो स्मोकी है। इसमें ऐसा नहीं है। इसमें एक ये मौसी कह सकता हूँ, जैसे इसमें ओक मॉस का जो है थोड़ा अर्थी भी है, बहुत हल्का सा ये इसमें सौंधापन है। देखिए जो <laughs> मुझे खुशबू मिलती है जब मैंने इसको पहली बार स्मेल किया, तो मैं मानता हूँ कि लोग कहते हैं कि ये क्रीड एवेंटस या तो बनना चाहता है या है, मुझे ऐसा नहीं लगा। ये बड़ा ऑब्वियस हो जाता है कि कभी भी पाइनएप्पल का जब कोई परफ्यूम इस्तेमाल करे तो उसका Comparison Creed एवेंटस से हो जाता है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ये ऐसा लगता है कि इसके साथ सही नहीं होगा, क्योंकि इसमें जिस तरीके से इस्तेमाल किया गया है पाइनएप्पल का वो थोड़ा डिफरेंट है। इसमें बर्च का इस्तेमाल नहीं है इस परफ्यूम में। और मुझे ऐसा लगता है कि देखिए बात वही है कि अगर कोई इंसान ये कहे कि नींबू संतरे की तरह अगर खुशबू है उसकी, तब ऑफ कोर्स क्रीड एवेंटस और इसको जोड़ा जा सकता है, लेकिन वही बात है कि अगर एक पेंटर है, उसने लाल रंग इस्तेमाल किया और ये कहा जाए कि अरे ये तो पिकासो और या तो लियोनार्डो दा विंची को कॉपी कर रहा है, तो वो थोड़ा सा थोड़ा अनफेयर होगा। तो ये अपनी कहानी, इसमें एक आत्मा है, इसका एक सोल है इस परफ्यूम का। मैं ये नहीं कहूँगा, देखिए ऑफकोर्स ये क्रीड एवेंटस बनना चाहता होगा, लेकिन पॉपुलरिटी में मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये उसकी नोट को एकदम ब्लाइंडली कॉपी कर रहे हैं या फिर क्रीड एवेंटस की मा, के मार्केट को ये ज़रूर खाना चाहते हैं। लेकिन <laughs> मैं ये कहूँगा कि अगर आपके पास क्रीड एवेंटस है उसके बावजूद भी आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये सिमिलर खुशबू है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बेशक इसका जो ब्लेंड है वो एक नीश परफ्यूम वाला ब्लेंड है। और मैं ये कहना चाहता हूँ दो हज़ार दस में जब क्रीड एवेंटस आया था, आला दर्जे का परफ्यूम था, लेकिन उसको महानता तक पहुंचाया है रॉबिनहुड कंपनी जैसे Armaf, Lattafa, Afnan, Paris Corner जैसी कंपनी जब ये क्लोन बनाती हैं तो जो नीश परफ्यूम है वो और लोगों तक उसका एक कॉम्पोजिशन पहुंचता है। मतलब क्योंकि क्लोन है तो ज़्यादा लोग वैसा कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं और वो पॉपुलर बन जाता है। ये दो हज़ार सत्रह में आया था और आगे चल के अगर ऐसी कंपनीज इसका क्लोन बनाती है तो मुझे महसूस होता है कि ऐसा हो सकता है कि ये भी और पॉपुलर हो और लोगों तक इसका कॉम्पोजिशन पहुंचे। अब इस्तेमाल के बारे में बोलूँ तो अगर आप ट्वेंटी प्लस हैं, वैसे मुझे प्रिफर्ड रहेगा कि ट्वेंटी फाइव प्लस। देखिए ये क्रीड एवेंटस है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स इसका ब्लेंड है, थोड़ा और ऐसा लगता है कि और चीज़ें इसमें मिली हुई हैं। आ, दोनों ही बहुत अच्छे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ट्वेंटी फाइव प्लस है आप अगर तो ज़्यादा इंजॉय करेंगे। इसको डेली इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको आप अपना सिग्नेचर स्मेल बना सकते हैं। आ, अगर शाम के टाइम लगाना चाहें, किसी पार्टी में जा रहे हैं, ऑफिस मीटिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमारा जैसा वेदर है इंडिया पाकिस्तान हमारे रीजन में, बांग्लादेश, तो मैं ये कहूँगा कि ठंडी स्नो वाली तो पड़ती नहीं है, तो इसको बारहों महीने इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके सिट्रसनेस की वजह से गर्मी में भी और इसके जो वुडी एक ब्लेंड है उसकी वजह से ठंडी में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं आप। अब इसके परफॉर्मेंस के बारे में अगर मैं बात करूं तो पहली बार ऐसा हुआ था, मैंने इसको फुल स्प्रे किया था अपने टी शर्ट पे और उसके बाद दो दिन के बाद मैंने लॉन्ड्री के लिए जब मुझे वो टी शर्ट निकालना था अपने वार्डरोब से, तो मैंने देखा कि मेरे वार्डरोब से खुशबू आ रही थी और उस टी शर्ट से स्टिल खुशबू आ रही थी दो दिन के बाद भी। और परफॉर्मेंस की अगर बात करूँ लॉन्जेविटी की, स्किन पे मुझे आराम से दस से बारह घंटे और प्रोजेक्शन की अगर बात करूँ तो चार से पाँच घंटे आ, ये एवरेज जो है मुझे मिलता है। और कपड़े पे स्प्रे करेंगे तो अड़तालीस आवर्स। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि काफ़ी अच्छा ब्लेंड है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ब्लेंड है। और स्प्रेज की बात करूँ तो दो स्प्रे इनफ है, पूरा फुल स्प्रे दो इनफ। तीन स्प्रे कर लेंगे तो मुझे लगता है कि काफ़ी लोग नोटिस करेंगे आपको। और काफ़ी लंबा भी इसका जो प्रोजेक्शन भी है वो रूम फिल करने वाला प्रोजेक्शन है, तो उस हिसाब से आ, मैं कहूँगा परफॉर्मेंस में एक दानव है ये। जैसे बाहर के रिव्यूअर कहते हैं कि मॉन्स्टर या बीस्ट परफॉर्मर, तो ये उस कैटेगरी में जा सकता है। तारीफ़ों की बात करूँ तो जैसा इसका ब्लेंड है और जैसा ये परफॉर्म करता है, ये इससे आसान होता है थोड़ा कॉम्प्लीमेंट्स, तारीफ़ें मिलना, आ, क्योंकि ये आपके प्रेजेंस को नोटिस कराएगा। और आ, मुझे बिल्कुल ताजुब नहीं होगा कि अगर आपको चौथे या पाँचवें छठे घंटे में भी कॉम्प्लीमेंट्स मिल जाएं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि लोग पूछ सकते हैं कि आपने क्या लगाया है या फिर खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है। आ, तो अगर कंपेयर करूं तो मैं कहूँगा क्रीड एवेंटस से ये उन्नीस नहीं होगा, बीस ही होगा या बराबर होगा। तो निष्कर्ष क्या निकलता है, जिस हिसाब से इसका दाम है, आ, अगर नॉर्थ अमेरिका में देखा जाए तो तीन सौ डॉलर तक का इसका सौ एम एल का बॉटल आता है ऐसा। और इंडिया में अभी मैं देख रहा था तो कहीं कहीं देखिए एवरेज जो इसका कीमत है वो साढ़े सत्रह हज़ार से चौबीस पच्चीस हज़ार के बीच में है, लेकिन कहीं कहीं ये चौदह पंद्रह हज़ार का भी था। तो अगर आपको <laughs> सेलर पे भरोसा हो तो आप ख़रीद सकते हैं, लेकिन बात यह है कि वो इवन बेटर प्राइस है नॉर्थ अमेरिकन प्राइस से अगर कंपेयर किया जाए। और जिस हिसाब से ये परफॉर्म करता है, दो स्प्रे इनफ मुझे लगता है। मुझे ऐसा महसूस होता है ये पैसा वसूल परफ्यूम है। एक नीश में अगर कंपेयर करें तो एक अफोर्डेबल नीश कहूँगा। अगर हम कंपेयर कर रहे हैं अमुआज, रोजा या फिर क्रीड जैसे परफ्यूम से, दाम भी अगर आपको कोई बीस हज़ार के अंदर एक परफ्यूम मिल जा रहा है तो मैं उसको कंसीडर करूँगा। महंगा है, ऑफकोर्स महंगा है, लेकिन नीश में अफोर्डेबल नीश कहा जा सकता है। जाने से पहले ये कहना चाहता हूँ कि मैं स्पॉन्सर्ड वीडियो करता नहीं हूँ, ये गाढ़ी कमाई से ख़रीदा हुआ परफ्यूम है, तो आपके साथ सिर्फ अपना एक्सपीरियंस साझा करना चाहता था। आप मुझे बताइएगा अगर आपने इस्तेमाल किया है, इसका डी can भी खरीद सकते हैं, कहीं कहीं इसका डी can मिलते हैं। वैसे आप मुझे बताइएगा आपको क्या लगता है कमेंट में, और कैसे रिव्यूज़ देखना चाहते हैं, कौन सी लिस्ट देखना चाहते हैं, मुझे बताइए। आप अपना ख्याल रखिए, मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में। नमस्कार।